Good morning students, मैं नीतू चौधरी स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार SWADHYAY श्री में। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रख रहे होंगे। तो जैसे कि आप सभी को पता है, ये हमारी करंट अफेयर की क्लास है जो डेली सुबह छः बजे होती है, ठीक है। तो इसे लेना न भूलें। इसमें रामबाण और झटका सीरीज के साथ हम आधे घंटे में ही लगभग 40 से 50 क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किसकी बानवेवीं जयंती के अवसर पर Pandit Jasraj cultural foundation launch किया? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है हमारा पंडित जसराज, ऑप्शन बी है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है पंडित गंगाधर और ऑप्शन डी है पंडित जयराज। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। तो राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन ए, यानी पंडित जसराज जी की बानवेवीं जयंती पर। कौन सी जयंती पर? बयानवीं जयंती, नाइन्टी टूवीं जयंती पर क्या किया है? Pandit Jasraj cultural foundation launch किया है। क्या किया है? Pandit Jasraj foundation culture foundation launch किया है। फटाफट से एक एक क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। इसका उद्देश्य क्या है? भारत की राष्ट्रीय विरासत, कला और संस्कृति की रक्षा, संरक्षण, विकास और विकास को बढ़ावा देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड कि निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई a little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक का विमोचन किया गया? बताइए फटाफट से। ऑप्शन ए है हमारा ऑब्रे ब्रांड, ऑप्शन बी है रस्किन बॉन्ड, ऑप्शन सी है विशाल भारद्वाज और ऑप्शन डी है चेतन भगत। निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक, पुस्तक कौन सी है? A little book of India celebrating 75 years of independence, ये है पुस्तक का विमोचन किया गया। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। Aubrey Bond, Ruskin Bond, Vishal Bhardwaj या चेतन भगत। तो राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन बी, यानी रस्किन बॉन्ड। क्या हो जाता है? Option B is the right answer. फटाफट से नोट डाउन करते हुए चलिए।
हाल ही में रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखी गई a little book little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक का विमोचन किया गया। यह पुस्तक भारत की भौतिक और आध्यात्मिक विशेषताओं का मिश्रण है और राष्ट्र के रूप में भारत के पिछले 75 वर्षों की प्रगति पर भी प्रकाश डालती है। ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे सेकंड क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। एक एक क्वेश्चन को नोट डाउन करते रहिए आप लोग। टेरापे ने कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में किसे साउथ किसके साथ साझेदारी की है? बताइए फटाफट से किसके साथ साझेदारी की है। ऑप्शन ए है हमारा माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन बी है मास्टर कार्ड, ऑप्शन सी है वीजा और ऑप्शन डी है एनपीसीआई इंटरनेशनल। बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। टेरापे ने कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में किसके साथ साझेदारी की है? बताइए फटाफट से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन डी यानी एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ क्या की है? साझेदारी की है। किसके साथ की है? एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ। ठीक है, टेरापे ने किसके साथ? एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के साथ साझेदारी की है। टेरापे वैश्विक स्तर पर टेरापे कितने four point four point five billion plus bank खातों और 1.5 बिलियन प्लस मोबाइल वॉलेट में भुगतान की प्रक्रिया करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड के बाद फोर क्वेश्चन पे चलेंगे कि हाल ही में किसने अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट पर मिट्टी के कुल्हड़ों से बने महात्मा गांधी के भित्ति चित्र का अनावरण किया है? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमण, अमित शाह या हरदीप सिंह पुरी। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। हरदीप सिंह पुरी। ऑप्शन ए है हमारा राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमण, अमित शाह या हरदीप सिंह पुरी। राइट आंसर क्या हो जाता है बताइए फटाफट से। तो राइट आंसर हो जाता है हमारा अमित शाह, जो क्या है हमारे केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री है। Option C is the right answer. क्या हो जाता है? अमित शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव कि भारतीय नौसेना में विभिन्न नौसैनिक कमांडो के बीच कमांडो के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए हाल ही में कौन सा अभ्यास आयोजित किया गया है? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है पूर्वी लहर, पश्चिमी लहर, उत्तरी लहर या दक्षिणी लहर। बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। पूर्वी लहर, पश्चिमी लहर, उत्तरी लहर या दक्षिणी लहर।
तो राइट आंसर क्या हो जाता है हमारा? ऑप्शन बी यानी पश्चिमी लहर। क्या हो जाता है? पश्चिमी लहर इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अजेंस फ्रेंकाइस की डेवलप डी डेवलपमेंट और किसने हाल ही में नवाचार को बढ़ावा बढ़ाने के लिए स्वच्छता स्टार्टअप चुनौती लॉन्च की है? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। छोटा करना पड़ेगा थोड़ा, पूरा क्वेश्चन नहीं दिखाई दे रहा। चलिए अब दिखाई दे रहा है पूरा क्वेश्चन, तो करेंगे देंगे इसका आंसर फटाफट से। ऑप्शन ए है हमारा केंद्र सरकार, ऑप्शन बी है नीति आयोग, तीसरा है department of promotion of industry and internal trade और ऑप्शन डी है हमारा योजना आयोग। बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए है हमारा केंद्र सरकार, NITI Aayog, department of promotion of industry and internal trade और लास्ट है हमारा योजना आयोग। तो राइट आंसर क्या हो जाता है इसका? ऑप्शन सी हो जाता है हमारा राइट आंसर, यानी department of promotion of industry and internal trade इसका राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इसके बाद आ जाती है हमारी रामबाण प्रश्नों की सीरीज। इसमें हमने क्या लिए हैं? अनुसंधान संस्थान लिए हैं। क्या लिए हैं? अनुसंधान संस्थान। ठीक है, एक एक अनुसंधान संस्थान कहाँ कहाँ पर है ये नोट डाउन करते हुए चलेंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हमारा केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बताइए फटाफट से। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। हमारा केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कटक में है। कटक कहाँ पर है? उड़ीसा में। कहाँ पर? उड़ीसा में। चलिए फटाफट से एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से साफ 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 नोट डाउन करते हुए चलेंगे। दूसरा है हमारा केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ पर हो जाता है? बताएंगे फटाफट से। चलिए तो केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान हमारा हो जाता है राजमुंदरी में। कहाँ पर हो जाता है? राजमुंदरी में। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ पर हो जा, कहाँ पर हो जाता है? शिमला में हो जाता है। इसके बाद आ जाता है केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ पर है? केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान हमारा है रुड़की में, रुड़की उत्तराखंड में। नेक्स्ट आ जाता है केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ पर है? तो ये हमारा देहरादून उत्तराखंड में है। कहाँ पर है? देहरादून में। नेक्स्ट है भारतीय सर्वेक्षण विभाग कहाँ पर स्थित है? भारतीय सर्वेक्षण विभाग भी हमारा देहरादून में ही स्थित है। कहाँ पर है? देहरादून में। नेक्स्ट है हमारा औद्योगिक विश्वविज्ञान अनुसंधान संस्थान। बताइए औद्योगिक विश्व विश्वविज्ञान अनुसंधान, विष यानी जहर, विश्व विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये हमारा लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर है? लखनऊ में। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये भी हमारा लखनऊ में ही हो जाता है। कहाँ पर हो जाता है? लखनऊ में। इसके बाद है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है हमारा? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान हो जाता है हमारा नई दिल्ली में। यूपी टेट में भी दो से तीन क्वेश्चन अनुसंधान से ही पूछे गए थे, अनुसंधान संस्थान से। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? बताइए फटाफट से। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान भी हमारा नई दिल्ली में ही हो जाता है। कहाँ हो जाता है? नई दिल्ली में। फटाफट से नोट करेंगे इन्हें या स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर नेक्स्ट चलते हैं। इसके बाद आ जाता है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। बताइए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण बताइए फटाफट से ये कहाँ पर है? तो ये भी हमारा नई दिल्ली में हो जाता है। कहाँ पर हो जाता है? नई दिल्ली में हो जाता है। फटाफट से नेक्स्ट है केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान। बताइए केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ पर है? फटाफट से बताएंगे। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान भी हमारा नई दिल्ली में ही है। कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है हमारा अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान। बताइए अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान भी हमारा कहाँ पर हो जाता है? नई दिल्ली में ही हो जाता है। यानी अधिकतर हमारे अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? दिल्ली में है। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान हमारा कहाँ हो जाता है? ये हमारा लखनऊ में हो जाता है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ पर है? ये हो जाता है हमारा कानपुर में। कहाँ हो जाता है? कानपुर। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये हो जाता है हमारा कासरगोड में। कहाँ हो जाता है? कासरगोड।
ठीक है, फटाफट से इन्हें नोट डाउन करेंगे या स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसके बाद आ जाता है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत और किस देश ने हाल ही में विरासत में मिले विकारों और उभरते व फिर से उभरने वाले संक्रामक रोगों पर एक एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है हमारा जापान, सी है फ्रांस और ऑप्शन डी है हमारा अमेरिका। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है हमारा चीन, जापान, फ्रांस और अमेरिका। बताएंगे फटाफट से क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या हो जाता है। तो बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन सी यानी फ्रांस। क्या हो जाता है? फ्रांस हमारा राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस। कैपिटल क्या हो जाती है? पेरिस हो जाती है। फटाफट से नोट डाउन करते हुए चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इसके बाद आ जाती है एक झलक 31 जनवरी के इतिहास की, यानी 31 जनवरी को ऐसा क्या-क्या हुआ था। ठीक है, तो फटाफट से नोट डाउन करेंगे एक एक क्वेश्चन को। ठीक है, चलिए सबसे पहले 31 जनवरी 1561 को, कब? 31 जनवरी 1561, 31 जनवरी 1561 को मुगल बादशाह को तख्त तक पहुंचाने लायक बनाने में अहम भूमिका अदा करने वाले बैरम खां की हत्या कर दी गई थी। कब कर दी गई थी? 31 जनवरी 1561 को कर दी गई थी। ठीक है, फटाफट से नोट करते रहिए। दूसरा क्या हुआ था 31 जनवरी को ही, 31 जनवरी 1747 को लंदन लोक हॉस्पिटल में पहली बार बेंगलिया रोग क्लिनिक खोला गया था। क्या खोला गया था? बेंगलिया रोग क्लिनिक। नेक्स्ट क्या आ जाता है इसी में, 31 जनवरी 1801 में जॉन मार्शल को संयुक्त राज्य का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट आ जाता है 31 जनवरी 1804 को गर्बेसियो एंटोनियो डी पोलादास को रियो डी ला प्लाटा, वर्तमान में अर्जेंटीना का सुप्रीम डायरेक्टर नियुक्त किया गया था। इसके बाद 31 जनवरी 1846 को मिलवोकी ब्रिज युद्ध के बाद जुनेउ टाउन और किलबर्न आउन शहर दोनों के मिलकर मिलवोकी शहर की स्थापना की गई थी। कौन से शहर की? मिलवोकी शहर की स्थापना की गई थी। फटाफट से नोट डाउन करेंगे। ये सारी घटनाएं कब की है? 31 जनवरी की है, सन अलग-अलग है। ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे कि 31 जनवरी 1915 को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस के खिलाफ जहरीली गैस का इस्तेमाल किया था। कब? 31 जनवरी 1915 को। इसके बाद नेक्स्ट है 31 जनवरी 1950 को संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन ने हाइड्रोजन बम को विकसित करने के लिए एक कार्यक्रम की घोषणा की थी। इसके बाद नेक्स्ट है 31 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को उत्तरी सागर की बाढ़ से नीदरलैंड में 1800 से अधिक और यूनाइटेड किंगडम किंगडम में 300 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई थी। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में आयरिश समुद्र में 31 जनवरी की ही है सारी घटनाएं। इकतीस जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को आयरिश समुद्र में नौका दुर्घटना में कम से कम 130 यात्रियों और नाविकों की मौत हो गई थी। ब्रितानी नौका प्रिंसेस विक्टोरिया उत्तरी आयरलैंड जा रही थी जब ये दुर्घटना घटी। इसके बाद नेक्स्ट है 31 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को पहले सफल अमेरिकन उपग्रह वेन एलन विकिरण बेल्ट का पता लगाया गया था। इसके बाद 31 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में हुई एक आत्मघाती हमले में इक्यानवे लोग मारे गए थे और 1400 से ज़्यादा जख्मी हो गए थे। इसके बाद 1966 में सोवियत संघ ने 31 जनवरी 1966 में सोवियत संघ ने लूना कार्यक्रम में मानव रहित लूना नाइन अंतरिक्ष यान की शुरुआत की थी। इसके बाद 31 जनवरी 2001 में नीदरलैंड में एक स्टोक स्कॉटिश अदालत ने लीबियन अब्देल वासेस वासेट अल मेग्राहा को दोषी करार दिया था। इसके बाद 31 जनवरी 2009 नैरोबी में ना नाकुमट सुपरमार्केट में भारी आग के बाद कम से कम 25 लोग मारे गए। केन्या में कम से कम एक सौ तेरह लोग मारे गए थे। 31 जनवरी 1599 को ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम के आदेश पर भारत में ब्रिटेन की पहली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट 31 जनवरी को ब्रिटेन में तख्त के खिलाफ साजिश करने वाले गाई फॉक्स को मौत के घाट उतार दिया था। 31 जनवरी 1850 को चीन में ताइपिंगहा जनता का संकल्प, क्या होता है ताइपिंगहा जनता का संकल्प नाम से सबसे बड़ा जन आंदोलन आरंभ हुआ था। इसके बाद 31 जनवरी को अमेरिका में दासता उन्मूलन संबंधी तेरहवां संशोधन विधेयक स्वीकृत हुआ था। 31 जनवरी अठारह सौ चौरासी को अफगानिस्तान के अमीर के मरू को रूसी फौजों ने छीन लिया था। अठारह सौ तिरानवे में 31 जनवरी अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका में पहली बार कोका कोला ट्रेडमार्क का पेटेंट किया गया था। 31 जनवरी 1943 को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी के फील्ड मार्शल फ्रेडरिक पोलस ने सोवियत संघ की सेना के समक्ष हथियार डाले थे। 22 नेक्स्ट क्या है, 31 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को अबादान ने तेहरान तक पाइपलाइन बिछाने का काम पूरा किया था। 31 जनवरी उन्नीस सौ बासठ को अमेरिकी देशों के संगठन ने क्यूबा को न शामिल करने का फैसला किया था। 31 जनवरी उन्नीस सौ को मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था और 31 जनवरी 1968 को प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देश नौरू को ऑस्ट्रेलिया से स्वाधीनता मिली थी और 31 जनवरी 1971 पूर्व और पश्चिम बर्लिन के बीच 19 साल के अंतराल के बाद फिर से टेलीफोन सेवा बहाल हुई थी। ठीक है, तो ये सारी घटनाएं कब की है? 31 जनवरी की है। तो एक एक घटना को अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। इसके बाद आ जाते हैं कि 31 जनवरी को जन्मे प्रसिद्ध व्यक्ति, ऐसे कौन-कौन से व्यक्ति थे जिनका जन्म 31 जनवरी को हुआ था? बहुत सारे व्यक्ति है वैसे तो, लेकिन प्रसिद्ध व्यक्ति कौन थे, फेमस कौन थे? 1923 में, 31 जनवरी 1923 में सोमनाथ शर्मा को परमवीर, सोमनाथ शर्मा का जन्म हुआ था, जो परमवीर चक्र पाने वाले प्रथम भारतीय थे। क्या थे? परमवीर चक्र पाने वाले प्रथम भारतीय थे सोमनाथ शर्मा। ठीक है, 1975 में भारतीय अभिनेत्री प्रीति जिंटा का भी जन्म हुआ था 31 जनवरी को ही। कब हुआ था? 31 जनवरी को। ठीक है, 1975 में। इसके बाद आ जाती है 31 जनवरी को जन्मे प्रसिद्ध व्यक्तियों का निधन। जो 31 जनवरी को ऐसे व्यक्ति जिनका निधन हुआ था 31 जनवरी को ही, तो 31 जनवरी 1988 को अकिलन तमिल भाषा के साहित्यकार कौन थे? अकिलन, जो कौन, जो क्या थे? तमिल भाषा के साहित्यकार थे, उनका निधन हुआ था। और सन 2000 में के एन सिंह, इनका निधन हुआ था, जो भारतीय सिनेमा के खलनायक व अभिनेता भी थे। तो ये प्रसिद्ध व्यक्ति थे जिनका निधन हुआ था और ये प्रसिद्ध व्यक्ति वो है जिनका जन्म हुआ था 31 जनवरी को। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे इसमें महात्मा गांधी से रिलेटेड क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन का आप लोग अच्छे से आंसर देंगे। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को अपना अस्त्र बनाया था? बताइए फटाफट से। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान क्या किया था? सर्वप्रथम किसे? सर्वप्रथम आ, आ, किस आंदोलन के दौरान हड़ताल को अपना अस्त्र बनाया था? फटाफट से बताएंगे आप लोग इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। ठीक है, तो कौन सी थी, कौन सा था वो हड़ताल, कौन सी हड़ताल थी? वो हड़ताल को अपना अस्त्र बनाया था, कौन सा आंदोलन था बताइए? तो उस आंदोलन का नाम था अहमदाबाद आंदोलन। एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से नोट डाउन करेंगे। क्या था उस आंदोलन का नाम? अहमदाबाद आंदोलन। सबसे पहले जिसमें हड़ताल को अस्त्र बनाया था, अहमदाबाद आंदोलन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ की थी? बताइए फटाफट से, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ की थी? तो ये भी अहमदाबाद में ही की थी। कहाँ की थी? अहमदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी किसको अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? बताइए फटाफट से, महात्मा गांधी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? तो आप सभी को पता है गोपाल कृष्ण गोखले को। किसे मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे थे? बताइए फटाफट से, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे थे? तो ये लौटे थे 1915 में। कब लौटे थे? ये गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और लेकिन कंफ्यूजन में आप लोग क्या करके आते हैं, गलत कर देते हैं। तो एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से नोट डाउन करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, असहयोग आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी ने कब की थी? बताइए फटाफट से, असहयोग आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी ने कब की थी? तो ये की थी 1920-21 में, 1920-21 में। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? बताइए फटाफट से, किसने कहा था इन्हें राष्ट्रपिता? तो इन्हें कहा था सुभाष चंद्र बोस ने। किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? बताइए फटाफट से। तो ये मनाया जाता है 2 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर को मनाया जाता है, महात्मा गांधी के जन्मदिन पर। महात्मा गांधी ने भारत से सत्याग्रह सबसे पहले कहाँ किया था? बताइए, महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह सबसे पहले कहाँ किया था? तो सबसे पहले किया था चंपारण में। कहाँ किया था? चंपारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी को पता है 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद करके, आगे चलते हैं, यहाँ तक पहले क्वेश्चन 7 तक कीजिए, इसके बाद आगे चलते हैं कि महात्मा गांधी का वो भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी को कैद करके कहाँ रखा गया था? बताइए फटाफट से, गांधी जी को कैद करके कहाँ पे रखा गया था?
बताइए फटाफट से, भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद करके कहाँ रखा गया था? तो इन्हें रखा गया था पुणे में। कहाँ रखा गया था? पुणे में रखा गया था। चलिए फटाफट से नोट करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से किस देश ने हाल ही में जलवायु से प्रभावित ग्रेट बैरियर रीफ की रक्षा के लिए एक नई योजना लॉन्च की है? बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए है जापान, चीन, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया। बताइए फटाफट से राइट आंसर क्या हो जाता है? जापान, चीन, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया। बताइए राइट आंसर क्या हो जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन डी यानी ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाता है? ऑस्ट्रेलिया हमारा राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, चलिए फटाफट से इन्हें आप लोग अच्छे से नोट कर लेंगे। तो ये आज के हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं, जिसमें हमने झटका और रामबाण सीरीज में महात्मा गांधी से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके बारे में भी पढ़ा है। ठीक है, अनुसंधान संस्थान के बारे में भी पढ़ा है और भी बहुत सारे क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हुए हैं। तो क्लास को लेना न भूले, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करते रहिए। और ये हमारी डेली क्लास होती है, सुबह छः बजे होती है, इसके बाद आठ बजे हमारी बायोलॉजी की क्लास होती है, उसके बाद नौ बजे हमारी हिंदी की क्लास होती है और फिर रात में आठ बजे हमारा हिंदी का टेस्ट होता है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे, कल फिर नए क्वेश्चन के साथ मिलते हैं आपसे। और जैसे मैं आपको लास्ट में डेली बोलती हूँ कि प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर क्लास में कुछ कमी है तो कमेंट करके बताइए। ठीक है, लेकिन वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतना ही रखेंगे, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।